तो दीपीका चिखलिया साथे वादचीत नी शरुवात करवा जे रहोचू हूँ छू ध्वनित अने हूँ दीपीका जीने कई रहोचू प्रणाम माते नमश्कार एक समय हतो जारे दूरदर्शन पर रामायंड धारवाहिक आवतू अने बाहर कर्फ्यू थे जतो अने हवे यह समय है कि बाहर कर्फ्यू चे अने दूरदर्शन पर रामायंड जुवा मले चे वो यह कल्पना पर नोधी करी के रामायंड आर इते फरीवार जुवा मले आपसलोटली आपने लाइफ मा क्यारे सूथ हमानू चे यू जिस्ट अब नो आइडिया इनले त्रण मेना पिलना अपने ख्याल नोधो कि बाही दूरदर्शन पर पाच्छी परी थी रामायंड आउसे कि करोना वाइरस ने लिए आपने घरे बेसू आपने अन्प्रेडि आपने की कार vers. यू से लिए कहानी आपने लिए हुँआ की बामाय थाफैन跟大家 हए लिए मनें चेव पनायनू ने कि मनें कि वी बुख दूर्ण आपने आपने चे की च्गहए हम है खिलिए इन ब बूलाए रेलाग रिंतितु अज सूर्ण पर् पैने गाई हो मनें थे फ्ट वे सो, वन दो नती, you know? I think it was a very smart move. So, okay, बहुत सारे फैंसे हैं, जो चाहते हैं, कि आप हिंदी में बात करें, तो अवश्यों, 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 इच्छा है, उसकी पूरती की जाए, मैं कुशिश कर रहा हूँ, कि मैं रामाइन जैसी भाषा में बात करूँ. ठीके, आप रामाइन की भाषा में करियें, मैं आज की भाषा में हिंदी में बात करूँगी. चलिए, तो… अनूच, मैंने काफी कर लिया है. तो, पहली बार जब आपको यह एहसास हुआ कि, अरे, मैं बिना साड़ी के बाहर नहीं जा सकती अब. लोग यही अपेक्षा रखते हैं कि साड़ी ही पहन नहीं पड़ेगी. And you wanted to wear something else and go out. तो आपके मन में वो जद्दो जहद थी, जो आपके मन में वो असमन जज़ थी, वो उसके साथ कैसे डील के आपने? क्योंकि आपकी एक इमेच बन गई, कि अब तो साड़ी ही पहननी है. तो क्या वो अनुभव कैसा था? कोई किस्सा है? मैं एक बहुत फ़नी बात कहना चाहती हूँ. जब मुझे लगा कि अब मुझे सारी के सिवा और कुछ पहननी का मन कर रहा है, मैंने सुछे मैं चादी कर लू. तकि I can wear something else and I have a different image. मैं एक बात बताती हम आपको, मैं वेस्टन क्लोस पहने सी, आपको सब लोग पहनते ही थे, दिनों में तो सिफ ट्रैक पैंस ही हम लोग गूंते थे, without shooting, but मुझे हमेशा बहुत प्यार बहुत लगाव सारी से रहा है. तो जब साड़ साब रहा किसीते, जब ही भी भी बहाँ जाएंगे, प्लीज आप साडी पहना, घर पर तुम जो पहना हो पहना लेकिन दर्वादी के बहाँ जब पुब्लिक अपेरंस होंगे, तो यू शुड वेरा साडी कि वो एक गरीमा मैंटेन रहेगी. यू कहीं भी ये बात खली नहीं, क्योंकि मुझे बहुत पसंदें, और मुझे अजसे लगता है कि, Indian ladies, we all look very very good in sarees, 99.9%. Indian ladies, बहुत सुंदर लगती sarees में, तो, who doesn't like to look prettier? Come on. So, why not make the most profit? So, I enjoy wearing sarees, and मुझे कभी भी ये बात खली नही है, and ये बात भी सही है, कि जब एक बार मैंने शादी कर ली, and मैं पांच साल डेफिनिटली शादी के दौरान, पांच साल मेरा थेन्योर रहा पार्लिमें, लेकर उसके बार मैं धीने पुब्लिक लाइफ से, मैं काफी हट तक तूर चली गई, मैं एक माँ बच्टई, and उस दौरान, एक मरी पसनाली के काफी हटा के इंग रही है, so मैं बहुत सारे विक्सिंटले पुब्ले पुब्ले पुब्ले, तो अगि कि मैं भेस्ट बोट वर्ल्स एंजोई किया है कि मैं आज भी मैं सारी पहन के पुब्लिक फंक्शन्स करती हूं, लेकिन जब मैं फ्रेंग, पामिली के साथ हूं, तो I'm very comfortable wearing gauns and jeans and everything, मैं तब कुछ जो भी लोग पहनते मैं, सब पुछ पैंदी हुए तो नो आशा है मेरी पूरी हुई है आपके फैमिली के बारे में जरूर जानना चाहेंगे यंग्स्टर्स जो फिर से रामायन देख रहे हैं और पहली बार साइद आपके बारे में जानना है तो आपके फैमिली के बारे में जरूर जानना चाहेंगे तो आपकी शादी जिन से हुई उनके बारे में कुछ बताईए और आपकी बेटी के बारे में कुछ बताईए मेरी फैमिली है बहुत जादा प्राइवेट है मतलब मेरे हस्बन का नाम हमन्स टोपिवाला है बहुत जादा प्राइवेट है फैमिली में यह two brothers and one sister हमन्स से उनकी बहन 10 साल बड़ी है और उनका बहाओ है जो सथ साथ साल चोगा है बड़ बेटिया है वड़ी नाम निदी है छोटी का नाम जुही है और अलसु मेरी बड़ी बेटी की अभी शादी हुई है दो महीने पहले इसका नाम कुष है जो मैं बहुत मजाग करती हूं इन फाक्क ये पब्लिक लाइफ में बताया नहीं है मैं पस्ट्र्म बताने जा रही हूं मैं मेरी बेटीयो के साथ साथ करती हूं कि देखो मुझे लवखकुछ नहीं हूँआ लिकिन मेरा जवाइ है जिसका नाम खुश है तो मैं कही ना कही सीता हूं समया बहुत नाराज हो जाती तो क्या पता आपके दूसरे जमाई का नाम कही प्रेम या लव निकले और फिर आप ये कहें प्रेम चोपरा मेरा नाम है टाइट नहीं चाहिए लव चलेगा बुझे लव चलेगा आप कुछ को कभी कहते हैं कि आज कुछ तो बहुत होगे तुम आज सुरी और यहाँ समुस्तो बहुत होगे तुम और मेरिव प्रफॉपटा स learner मैं बहुत जादा अचाह थैया है मैं बहुत 주세요 I was about to ask you I was about to ask you about the tattoo क्योंकि जब आप एम्दाबाद में आई थी मिर्ची के स्टूडियो में हमारी जब मुलाकात थी पिछले साल तब मैने वो तैटू देखा था और मुझळ लगा कि मैं पूचू के ओर ना कि पूचे तो क्यो पूचे लेकिन। लेकिन आज मैं पूचने दापको कि ये तैटू क्या है तो बताए उसके बार बे 1600 तो मेरा tattoo मैं मैं आग एड लिखा, तो मेरी बाटी बेटिया ट्यू करने जा रहे थि आप ऑंप कि चलो mom, you come along with us one life, live it up Kya Vodave, what is it called that? YOLO? I don n on what is this I don't know what it's actually called as YOLO So I said Neine I don't know, I can do what do you He said whatever you are connected with, what do you feel strong I said I'm connected with a Aum, I am connected with एक हुआ पिरिचिल एक है तो आप रिलिजिस ऑश तो इसा जए ओम है और अटएद दो चीज आई रिदिपया जी इनिटिपया थे तो एड़ दो एड़ू जिए दो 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 एड़ू दाद and yeah I am happy I got it done yeah but my mommy got a lot of nauseous so let's see yeah she's a Gujarati, I'm a Gujarati so my mom's like okay, daddy no name, I will that was the reaction so I don't know mom, I will get it done, hold it okay, Hemanji when you married in the family, how many people have said that you are Ram Maryadha Purushottam what do you mean, Ram Ram many people have said that this is your husband yes, many people have said that this is the real Ram and I was giving interviews that if I get married then I have a little Ramji and a little Ravan and then people would ask Heman if you are the real Ram so he was always looking what are you talking you know and okay I mean because he's private he never had to answer anything in public and because I talk quite a bit I have been able to you know surface and get around with all this so I mean definitely Heman for a question but he's I don't think he's really ever answered it I don't think so because he said that Ram it starts with Deepika and it ends with our house please don't connect with him that is how he always felt yeah Deepika ji, your voice is very loving you have a very clarity of your voice the tone is so loving and when you see on the screen then the piousness of Sita ji that is the very important part of my life is the very important part of your life and the most important part of your life is it that Ramayana is your favourite episode that is the best way और अच्छा प्हohl एक पातर आपको बहुत अच्छा लगा सब्ध उर इंस्टन्स बहुत अच्छा लगा हो पूरी कता वो कौन से जब आपको लगास अपने आपको अपने आपको earned theazioni पर आपको लगा की आरे ये सटीक हुआ I am ma manage h कि आगारन हमेशा कहते थे, जब हमने रामायन बनाई, मैंने पोस्तमायन का काम किया है, वो अपने आप बन गई है, मैंने भी बनाई So actually, there have been lot of instances in Ramayal, जो मुझे लगा कि it has just gone smoothly, flowy, मेरा जब अगनी परीक शातना इतना बड़ा सेट, इतने लोग, अचानक everything went quiet, I was saying my lines, with just one take we did that whole thing Same thing happened, इतना beautiful, सुबस चार बजे हम लोगने shooting की, मैं walk कर आ रहीं, of course, बहुत सारे shots हुए, कभी face के, कभी पेर के, कभी खागरा के ये, मैं लोगने जो shoot किया, finally, सारे सारे साथ बजे, मैं बर्माला जो पहना रहीं, so there was so much magic in that, and मुझे कहीना कहीना कहीना, I felt connected when I hugged and cried with Jhanak Ji, I was my own makeup artist, I have to clarify, आपने अपने खुद का make-up खुद ही किया है? अपने अपने आप किया है, of course, there was a unit of makeup artist, तो दूसरे लोगों कहा करते है, I was very experienced, मैं कापी काम कर चुकी थी, so I knew how to do my makeup, so I did my own makeup, so I did my own makeup, so my dress designer अपनी थी, मैंने अपने अपने खुज की है, color combinations, यह, वो, सारी अगएरा, everything I had done, जब चेंज करना था, क्या करना था, तो पापाजी उराफनी सीटे, आज आजो डिसकस कर लेते, क्या पहना है, कैसे करना है, and then this man would be called and he said, तो ठीक है, तीटा जी को ये करना है, आप ये कर दीटेगा, तो आपको कोई दीपिका कहे नहीं बुला था था सेख पर? सेख वस अलवेज प्रभू, रामजी या सीटे, and पापाजी है, पापाजी है, बेरी क्लिरली सेख की, एवरी आधिस शुद भी आधिस शुद भी कोई मुझे बुला देते थे, बट पापाजी है, प्लीस, सीटा जी है, उनको सीटा जी घने तीछे, तो सेख पे जब कोई प excitement रहता था, कि आरे, हम शुटिंग देखने जाएगे, तो रामायन का शुटिंग देखने जब लोग आते थे, तो सीधे आपके चरंस पर्ष करते होंगे, मैंने तो इतने सारे किसे सुने हैं उस वक्त भी जब हम चोटे थे तब, कि लोग टीवी ओन करने से पहले अगरब बहने लगे, तो आप इंटरली कैसे डील कर देखने इस चीज के साथ, कि अरे, यह क्या कर रहे हैं? सकता इस फिर से जिए का मेकप रूम है, यह वकार कमरा है, यह राम जी का अप्रॉम है यह लगार्ष मेर्ष भावार्ण शी नहीं अशचार घाते हैं, अिजए ग्वान के एक बच्छे आटे थे, लोग दूरे आते होड़े जाते थे, अट्सें पर और आप उर गया जाती हम तुरा लगता था था ती क्या हो रहा है कुछ चैड बनादो कुछ करो लेकिन शुटिंग वास मतलब हमारे जब संदे कुछ शो होता है को हम लोग कभी कभी वो कसे करें साथेड़ इवनी को अमरगाउं से एर्फोट कोई पालेट के थो जा ती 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 कुछ कुछ कर दे था रहा है ती तो हमार जाएग तो था ती कुछ बहुता है युट इछ गले था नोगों को बिल जाता था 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 यू बेरी रिस्पेंट को अगर ऐसे होते थे जो आच तो बकाइदा इतनी श्रद्धा से पहश होते हैं कि, you know, you forget and you feel bad and you, it's very awkward, बहुत awkward लगता था, कि यह क्या करें, लेकिन मैंने चीज़ देखी है कि आप श्रद्धा, किसी की पेद, किसी की श्रद्धा कि विशेप आप किसी के साथ बात नहीं कर सकते हैं, यह चर्चा नहीं कर सकते हैं बिल्लुल, बिल्लुल विवार दिल्दी मैं तब यह इंसिडेंट वाँ बगड़े क्रिकेटर असोचिएशन के ग्राइशन के ग्राइट्परेंस ते, I don't like to mention names, लिजाओ कि उनके ख एंटो गुचएझवट्स तो नहीं पर अटी अटी हैं लो भी सुछ थाड़ा कि उनके पर जाढ़ मेरे परेंसरे साथ उनकी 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 शन्माइट देती हैं भी साम्ही अएशन करिये, cankingepende.iste मैंट कि आप ठोटी हैं उमर में लेकिन पूरे हिंदुत्तान में इतनी लड़किया हैं तो आपको क्यों सिता जी बनाए तो कही नहीं प्रभूराम की आपकर कुरुपा है अशिरवाद है I know it particularijší बनाएं उकार में वह से वावर कहना हैं और छोग आपको आपक हैक उलगाएं पार प्रिबदाएं खोड़ गाएं आपको फुरूझ को जी नहीं पर पर जो बड़ा है, अगर कोई करता है, उस स्रिसाची को ध्रान में रखता, तो yes, it was a little odd feeling, odd feeling, काफी सालों तर यह रहा है. अचा अब कितने सारे गुजराती लोग हैं जो यह कह रहें कि अगर आप दोनों गुजराती तो गुजराती में क्यो नहीं बात करते हैं, भय किकी कई नहीं बात करें। नहीं नहीं वो आम दोनों बैलेंस करने में जा रहे हैं कि आपके बहुत सारे फैंसे जो हिंदी जो गुजराती नहीं समझते चलिए मैं गुजराती वाला सवाल पूछता हूं आपको रामा एंड सीरियल मा कितला बदा एवा एक्टर सता जे गुजराती जैम के दीपिका चि ठाइ छ्ड़ाति पनी पतनी उर्मिला बैन भण जैमने सीता जी ना मात्रुसी नो रोल करें और मुकेष रावल जैमने विभेशण नो रोल करेंग्र दीच्टमने र Chris 40-50% गुजराटी हाता विचा 20-30% महराश्रीन साता अने बच्छी भीजा उपी आइस में बदाब So let me ask you this question that when you used to talk to Arvind Trivedi who played the role of Ravand Toh kya आप दोनों में गुजराटी में कुछ बाते होती थी? Acha Nalim Dave was kumbh karna Yes, yes, Nalim Dave, that's right Nalim Dave, that's right, yeah So I have noticed that when you are in the film industry, you are Gujarati or whatever you are Business community, oh Gujarati what? You know, Gujarati what? You know Gujarati maa talk about it And business community maa in the business community But what do you call in the film industry maa? You are in the film industry maa? Acha Gujarati hai? Acha how nice Acha patayyee kya tada? Khaa Tata Gujarati maa talk about it So that is like your work language So Arvind Bhai sate maare kyaare Gujarati maa wath noti thati But Nalim Bhai Dave sate ek Gharu Gujarati bolthata And I mean he sate Gujarati maa wath karthiti Okay, so let us switch over to Hindi and English now Because a lot of people would not understand Gujarati So, to ye set pe jo mahal hota tha Usme jab aap, jab scene karra hai tab aap to kirdaar mein Lekin uske alawa phir aap jab set pe hai jab lighting ho rahi hai Ya make up ho raha hai dousari loga ka costume ho raha hai To us time pe kya hota tha? Khaana kya khaate thi? Bate kaisi hoti thi? Koyi pranks hotate thi ya nahi? Masti maza hota tha ya nahi? Ya phir poora pavitrata se bharahi wata waan 24 gandte rhetta tha? Nahi, aisa nahi tha Pranks were there honestly Mujhe kabhi pranks pe ingon nahi kiya tha Because I was a very introvert So, I was always considered to be Sita ji So, he was always considered to be Sita ji So, he was always considered to be Sita ji And Sanjay Jok, Sunil Lahari and Sameer I mean they would pull people's legs And normally men to men who You know they pull their legs and they make fun It's okay, you know for me to get involved It would be a little weird also And it was, you mentioned about off-sex So, we have a big difference Film shooting and Ramayana shooting difference Normally we are all the artists who Camera chalo tha, you get into the character You don't get into the first character So, we have to do a movie If you play an old woman I am not going to behave like an old woman Throughout the day It's only in front of the camera It's action and you react But Ramayana, it was not like that Ramayana, you are out of the character But not entirely out of the character Because you came to the spot boy And said, Sita ji, what do you want for your tea? You know things like that So, we have to do a movie Because we have to do a movie Which is not the movie It has to do a movie It's a movie It has to do a movie Because it is not the movie That's what we have to do Ok There was a dog And a boy Agurth saabh came with a boy That took them from the beach And they came to the beach And dogs were in the middle of the age of 18 FIRST NIGER इन्हेह साल के बच्चे पच्चे थे ओनके अजुबाजुबाजू आगे आप इन्मीच अवीट ली राम लक्षमन अरिम्यराक वर्ट हो राप्र भर्ट वरिम्यराग से अप्रुपन नहीं थी नहीं हिसाँ चाइड याद नहीं हो लूद। तो सब लोग ठड़े होगए लक्षमन ने तो हट! हट! यह वी साथ स्क्रीमी एंझ रामी तो हट! हट! तो तो हटुटु टीफ वहाँ पे निशाद भखुटवन का नाम है जो तो रामची टीदो आहा भांगे तरो अप्ते प्या सु आहे था एक जहना है लो जवाध मैं उसके नही बात कर सखूहा उप ज्युक्तार 만들 कर दो भांडे सु ठाल्य। नहीं होड़ियो.... वाहन आप सिताजी है तो जब आपको अच्छी जब चामरी अन होता है तो भोहत काम नहीं करना पद दा है इस पर्त फ फुव जिस ग्लोंच यू इस बिरेखक वे नियुद। So that's why, आप देखेंगे कि अप देखेंगे कि सारे तीन-चार साल की continuity में कहीं पहीं आप दिपिका को नहीं देखेंगे It's always, it's always Sita Ji, क्योंकि उटा ही नेखेंगे So I think, बहुत, बहुत, ये सब, it's a old school of thought, but I think tried and tested है, तो देखें आप उसका result देखेंगे अरुन गोविल जी ने एक smile से पूरे देश का पिछले 35 सालों से दिल जीता है I think 33 years, कितने साल हुए रामाइन को, 33 years? तो उनकी जो acting है, उसमें हर किरदार में जब वो गुसा होते हैं तो smile अलग होती है जब वो लक्षमन के साथ कुछ बात कर रहे हैं, जब वो ध्रिरता दिखाते हैं, जब वो आज जैसे वो वार के बार में बता रहे थे, आज के एपिसोड में हमने देखा कि वो अपने, जितने भी उनके सहयोगी है, सुग्रीव है, अंगध है, विभीशन है, उनके साथ strategy बना रहे है, तो उनके चहरे के जो हावभाव है और रामायन का एक खास बात मैंने जो देखी, कि close-ups बहुत हैं, बहुत close-ups हैं, सब बहुत close-ups और सब लोगों ने इतना controlled expressions के साथ बिना dramatic हुए, सारे dialogues को पूरे, पूरी तरह से निभाया है और खास तोर पे आप दोनों ने, राम और सीता, जो चेहरे के हावभाव है, कि कितनी smile देनी है, कैसे नपी तूली smile देनी है, बहुत ही प्यारा अभी ने आप दोनों ने किया है मतलब मुझे लगता है, जितना रामची smile करते है, उतना मैं रोती थी, तो मैं हमेशा हमारे ये comparison रहता था, कि आप smile करें है, मैं तो लंका में बैल के रो रही हूँ, सो हमारे ये हसी मजाख रहता था, पर आपने सही कहा, कि सब के performances बहुत बहुत जादा रहने हैं, और सभी पात्रों ने अपने अपनी तरह के से, they have done a very good job. तुमने जो दिल को उसमें जो हीरो थे, वो विजय हरो रहा थे, उन्होंने ने मेगनाद का रोल किया है, इतना अच्छा परफारमस दिया है उन्होंने. इस, आच्छा दिविगा जी, मैं रोज अंताक्षरी खिलता हूँ, सेलेबरिटीस के साथ, आज लॉकडाउन में आपके साथ बात हो रही है, तो एक रिक्वेस्ट आप से भी है, क्या हम छोटी सी अंताक्षरी खिल सकते हैं, आप कुछ गा सकती हैं, आप कुछ गा सकती तो दांसर में हो, मैं बरतनाकिन किया हुआ है, आरिंगनेकरन की एग्जामने की लेकिन, लेकिन I am dancer, I am dancer बरतनाकिन जब भी कुछ singing का होता था, वो तीन चार मेने मेरी टीचर भाग जाती थी, अब तक मेरा ये सिलसिला चला है, आप काना लेकिन की अंताकिन है, I don't think I can sing यहां से बताओंगी, it is really funny, we had a factory in Wafi, so Hemant और में वापरी से हम लोग रतन हो थे, and Hemant was singing some song and very fond of singing and he sings also very well, तक में उनकान काने काने है, तो एक में पूरे गाने हैं actually you know good men so Annho ने को गाना गाया, and a little time के बाद जाए, he said join me in the do it I said no, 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 I forced you so I was tak creator, so I had a friend on the phone, he'll say to say to you, so I'll sing together so he would not even let me sit after that one line he said, what is the party? I should listen to the song गाना स्वालीए एक पर आप एक शचाह था था, स्टेज पे गाना गाने के लिए हम लोग ने खो किया था आप और एक यह गाओ? क्या गाओ? तो भी जाओ एक यह एक दो तीन वाला गाना वसस्ट बथती पिम्लस हुआ था मादुरी का तो लो गाओ? so I said, okay, help me, so he said, yeah, don't worry, then he did this and actually, when I went to the stage, I had to joke, everything was done, and then the time came and I compared new, I was supposed to sing this song he said, let's go, let's get an expression, it's my body and tomar on the wing, he was playing with Harun's wife, he said, come on, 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 come on and I said, I told him about her básmage you said, Harunji, you said to her friend, you said to him, how did you feel his relationship with their family इन्टार के साथ रलेशनशिप कैसा है? बहुत अच्छा है इंट्वर अरुन जी से मैं बात नहीं करते हूं इनकी वाइफ और पेते से मैं बहुत जादा बात करती हूं उनकी बेटे का अचा था आई नहीं है आई नहीं है मैं सोनु है है पतलब उनका हम्हाइ यू तो मैसिज यही होगा कि फाइन था आग आगे अचे अचे कुछ रड़िय था अचे आगे अचर पादा इन नहीं है अच्छा गई मेश भावाण फालेशन फालेशन घ था हम गानों कि बात कर रहे थे पर पहई नहीं है उसे देखने की और तो रामानन सागर के के हम बहुत आबारी हैं पूरा भारत वास बहुत आबारी है कि उन्हों ने इस सीरील के जरिए इस धारावाही के जरिए इस कहानी को पीडियों तक पहुचाया और इस कहानी के जितने भी elements है, उसमें जो गुण है, वो हम तक पहुचा है, पता है, इस serial में उर्दू शब्दों का कोई प्रयोग नहीं है, डायलोग जितने अच्छे लिखे हैं उन्होंने, जी हाँ, बिल्कुल, बिल्कुल, there's no Urdu at all, हाँ, और बहुत research किया गया है, और research में हमने, बहु बद्रावन मालूम था कि उनको अगर मुझे मृत्यू मिले, बिल्कुल, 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 आजितने लिखे हैं, जी हमें कर खाया है, तो फो यह है करना पड़ेगा, बिल्कुल, बिल्कुल, आर गया जाना है, जी हरे बमझे यही स्ट्रेज़ार थे लिखे तो इस interesting and fruitful time रहा है हमारे लिए it has been beautiful one virtue that you got in your life after performing as Sita Indi Ramayana एक virtue, एक गुर्ण जो आपके जीवन में आया इस serial में काम करने लिए so stand by what is correct in life I think that is very important धर्म के साथ रहे not only धर्म, सच्चाई के साथ रहे सच्चाई के साथ and with the truth सच्चाई के साथ रहे क्या बात है बहुत ही अच्छा लगा आप से बात करके और जैसे Ramayana में वारता की दृष्टी से अगर देखें तो Sita जी ने लक्षमन रेखा का उल्लंगन किया और उसके परिणाम स्वरूप कितना कुछ सेहन करना पड़ा उनको उसके परिणाम स्वरूप ये पूरी कता हुई जब लक्षमन रेखा का उल्लंगन किया ये वारता है ये कता है तो उसी तरह से अभी हमको एक लक्षमन रेखा दी गई है कि हम घर से बाहर ना निकले तो उस लक्षमन रेखा का हम सभी पालन करें ऐसी शुपकामनाई आप अपने फैंस को क्या कहना चाहेंगे मैं आप सब को कहना चाहूंगी विनंती करना चाहूंगी कि प्लीज आप सब सेफ रहिए अपने परिवार के साथ रहिए अद भाहि जया है कि आप बहार नहीं चाहें क्योंकि करोणा आपके घर मे नहीं आता है वो बहार है अगर आप जांगे तो आप उसको बुलावे उन्हें खरिए तो ये धान में प्रिखेए कि कि भेट आप तो आपर झाहेंगे के लिए आप अपने आपको सुरक्षित रखे अपने परिवार को सुरक्षित रखे और यह सब कमईध है निकल जाएगा and धान रखे and enjoy yourself enjoy yourself with the family and बस तेरी शुब कामना है हम सब के साथ हमेशह रहेगी and love you all Thank you so much, धन्यवाद प्रणाम माते